मध्यप्रदेश में विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगते ही इंदौर पुलिस भी अलर्ट मोड पर आ गई है। पुलिस की ओर से जिले में फ्लैग मार्च निकाला गया। जिले में पुलिस ने मंगलवार शाम को फ्लैग मार्च निकालकर शांतिपूर्ण मतदान का संदेश दिया। फ्लैग मार्च नगर के विभिन्न इलाकों क्षेत्रों में निकाला गया और आचार संहिता के नियमों का पालन करने के सख्त निर्देश दिए। पुलिस प्रशासन की संयुक्त टीम द्वारा मंगलवार को संध्या करीब 5 बजे आचार संहिता को लेकर फ्लैग मार्च निकाला गया। फ्लैग मार्च बेटमा थाना परिसर से निकलकर नगर के विभिन्न चौक चौराहों होते हुए विभिन्न थाना क्षेत्रों के ग्रामीण क्षेत्रों में भ्रमण करते हुए समाप्त हुई। शहर में शांतिपूर्ण मतदान और लोगों में सुरक्षा की भावना को जागृत करने के उद्देश्य से यह फ्लैग मार्च निकाला गया, जिसमें देपालपुर एसडीएम, एसडीओपी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार बेटमा, थाना प्रभारी सहित पुलिस प्रशासन के समस्त अधिकारीगण इसमें शामिल हुए। अधिकारियों ने बताया कि शांति व भयमुक्त वातावरण स्थापित करने के उद्देश्य से फ्लैग मार्च निकाला गया। बेटमा इंदौर से राजन सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
थाना बेटमा में श्रीमान एसडीएम महोदय, श्रीमान एसडीओपी महोदय के निर्देशन में आगामी विधानसभा निर्वाचन 2023 के परिप्रेक्ष्य में थाना बेटमा क्षेत्र अंतर्गत में फ्लैग मार्च का आयोजन किया गया था। इस फ्लैग मार्च का उद्देश्य थाना क्षेत्र में चुनाव को शांतिपूर्ण तरीके से और निष्पक्ष रूप से निष्पादन करने के उद्देश्य से फ्लैग मार्च निकाला गया था। ये इस फ्लैग मार्च के निकालने के साथ ये संदेश दिया गया आम जनता के लिए कि चुनाव के दौरान निर्विघ्न होकर, निष्पक्ष होकर और निडरता के पूर्वक चुनाव के दिन मतदान करें और किसी के भी व्यक्ति के द्वारा यदि इस मतदान के दौरान में या चुनाव के दौरान में व्यवधान उत्पन्न किया जाता है तो उसके विरुद्ध सख्त से सख्त वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।